जब तर्बतर विदी से विजाई करते हैं तो उसमें बुवाई के तुरंत बाद पेंडी मिथली नामक दवा आती है अगर लखी डिल प्रयोग कर रहे हैं तो उसमें व्योस्ता होती है कि साथ के साथ छिल्काओ कर सके इसके लिए 1200 से लेकर के 1500 मिली लिटर दवा आप 200 से 200 लिटर पानी में घोल करके उसका हम बुवाई के तुरंत बाद शिल्काओ करते हैं ये प्री इमर्जन्स हर्वी साइड का काम करता है जो खर्पतवार निकलते हैं वो सब नहीं निकल पाते हैं और मर जाते हैं इसी तरह से जो हम अगर पानी बुवाई के बाद लगाते हैं तो उसमें जम ही अगले दिन या एक दो दिन बाद खेत में चलने लायक हो जाता है उस समय हमको पेंडी मितलीन दवा कर लेना चाहिए अब हम यह बताना चाहेंगा आपको कि दोनों विदियों में क्या विशेश अंतर है अगर हम तरबतर विदी से धान की सीधी विजाई करते हैं तो इसमें खर्पतवार का नियंतरन बहुत अच्छी तरह से हो जाता है क्योंकि पहली बार जब हम पानी लगाते हैं और उसके तुरंद बाद अंकरण खर्पतवार का हो जाता है और जुताई करने के साथ साथ वो खर्पतवार समाफत हो जाते हैं एक और इसका फायदा होता है कि अगर धान की जो पुरानी पिछले साल जो किस्म खेत के अंदर लगाई गई है उसके बीज अगर खेत में रह जाते हैं तो वो भी पहली बार पानी लगाने के साथ ही बीज जम जाते हैं और जब जुताई करते हैं तो वो सब पौधे मर जा जिस से जो आप नई किसम की विजाई कर रहे हैं उसकी सुलता बनी रहती है अगर आप इस बात का ध्यान रखें कि जिस खेत में पिशली बार धान की वही किसम लगाई गई थी और उसी किसम को दूसरी बार भी अब लगा रहे हैं तब तो कोई चिंता की बात नहीं है लेकिन अगर किसमा बदल रहे हैं तो इस बात का जरूर ध्यान रखें आप जब हम विजाई के तुरंद बाद पानी लगाते हैं तो उस तरीके में खर्पत्वार की समस्या थोड़ा जादे आती है और उसको हमको अच्छी तरह से नियंत्रित करना चाहिए अगर हम इन बातों का ध्यान रखें तो हम धान की सीधी विजाई से अच्छी फसल प्रात कर सकते हैं पानी की बचत कर सकते हैं वातावरन को ही सुरची तरह करते हैं जो ग्रीन हाउस गैस का उस सरजन उसमें कमी ला सकते हैं और जो स्रमिकों में हमारा ब्याय होता है तीन से चार हजार उपे प्रतिजिकर उसमें भी कमी आएगी और सबसे महत्वपून बात पानी की बचत होगी धान की सीधी विजाई करने में फसल की अवद ही करीब एक हपते से लेके दस दिन आमतोर पे कम हो जाती है तो मुझे उमीद है अभी आपका समय है करीब 25 मई से लेकर के 10 जुन तक का उप्यूक समय होता है धान की सीधी विजाई करने का अगर आपने नहीं किया है तो अभी आपका समय है आप धान की सीधी विजाई 10 जुन तक कर सकते हैं बहुत धन्वाल